हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल स्टडी रूप EDUCATION में स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम विज्ञान विषय का एक महत्वपूर्ण टॉपिक प्रकाश तरंगों के व्यतिकरण के बारे में पढ़ेंगे और साथ ही व्यतिकरण के प्रकार पर भी चर्चा करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला हम देखते हैं कि प्रकाश का व्यतिकरण क्या होता है। जब समान आवृत्ति की दो प्रकाश तरंगें किसी माध्यम में एक ही दिशा में गमन करती है, जब आवृत्ति समान हो तो दो प्रकाश तरंगें किसी माध्यम में एक ही दिशा में गमन करेगी तो उनके अध्यारोपण के फलस्वरूप अर्थात उनके किसी स्थान पर टकराने के पश्चात प्रकाश की तीव्रता में जो भी परिवर्तन होता है, इसी घटना को प्रकाश का व्यतिकरण कहते हैं। प्रकाश का व्यतिकरण दो प्रकार का होता है, संपोषी व्यतिकरण और विनाशी व्यतिकरण। संपोषी व्यतिकरण की स्थिति में माध्यम के जिस बिंदु पर दोनों तरंगें समान कला में मिलती है, माध्यम के किसी भी एक ऐसा बिंदु जहां पर दो तरंगें समान कला में मिलेगी, वहां प्रकाश की परिणामी तीव्रता अधिकतम होती है और अधिकतम परिणामी तीव्रता की स्थिति में इस प्रकार के व्यतिकरण को संपोषी व्यतिकरण कहते हैं। जबकि विनाशी व्यतिकरण की स्थिति में माध्यम के जिस बिंदु पर दोनों तरंगें विपरीत कला में मिलेगी, वहां पर प्रकाश की तीव्रता न्यूनतम या शून्य हो जाती है, तो इसे कहते हैं विनाशी व्यतिकरण। विनाशी मतलब उसका विनाश हो जाता है, जबकि संपोषी व्यतिकरण उस स्थिति में प्रकाश की तीव्रता में अधिकतम अर्थात वृद्धि होती है। विनाशी व्यतिकरण का उदाहरण की बात करें तो जल की सतह पर फैली हुई केरोसिन तेल की परत पर सूर्य के प्रकाश में रंगीन दिखाई देना, यह विनाशी व्यतिकरण का उदाहरण है। तो ये हुआ संपोषी और विनाशी व्यतिकरण के बारे में महत्वपूर्ण जानकारी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए और विज्ञान विषय से जुड़े ऐसे ही और वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।